देखिए, मेन बात आपको बताता हूँ, ये जो हमारा boxing federation of India है, ये रजिस्टर्ड संस्था है और हम उससे जुड़े हुए हैं, राजस्थान boxing एसोसिएशन और ये डिस्ट्रिक्ट boxing एसोसिएशन। तो ये जो संस्था है, इसके जो बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं जिला लेवल पे, राज्य लेवल पे, वो गवर्नमेंट की नौकरियों में, आउट ऑफ टर्न में, और जो भी बेनिफिट्स मिलते हैं, जैसे रिवार्ड राशि है, रिवार्ड राशि भी उनको मिलती है। तो ये जो यहाँ से बच्चे जीतेंगे, जो भी बच्चे, वो जाएंगे स्टेट में। स्टेट में जो गोल्ड मेडल लगता है उसको एक लाख रुपए गवर्नमेंट ने डिसाइड कर रखा है, एक लाख रुपए रिवार्ड राशि देती है। और जो उनका सर्टिफिकेट है वो मान्य है हर नौकरी में, दो परसेंट कोटे में ये लोग मान्य हैं। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमसे जो आते हैं वो गवर्नमेंट नौकरी के हिसाब से आते हैं और गवर्नमेंट नौकरियाँ उनको मिल रही है।
अब जयपुर भी है, सीकर है, अदर जगह भी टूर्नामेंट होता है, तो उसका शेड्यूल कैसे तैयार होता है?
शेड्यूल तैयार होता है हमारा, नेशनल जो शेड्यूल निकलता है नेशनल के अकॉर्डिंग निकालते हैं। तो नेशनल की डेट आई, उससे पहले हम स्टेट की डेट क्लियर करते हैं, स्टेट के जो डेट क्लियर होती है उसके बाद हम डिस्ट्रिक्ट की डेट क्लियर करते हैं। तो पूरा शेड्यूल बना हुआ है कि जैसे डिस्ट्रिक्ट हो गया, फिर उसके बाद बच्चा स्टेट जाएगा, स्टेट के बाद नेशनल जाएगा, और नेशनल में जो दो तीन बार खेलते हैं उसके बाद इंटरनेशनल इवेंट पे आते हैं। हमारे यहाँ से जयपुर ज़िले से जो बच्चे हैं नेशनल भी गए हैं और इंटरनेशनल लेवल पर भी गए हैं। बहुत अच्छा जो हमारे निर्माण साहब हैं, boxing federation ऑफ इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट हैं और रिंग ऑफिशियल कमीशन के चेयरमैन हैं, और ये नाथूलाल जी भाई साहब जो यहाँ के सेक्रेटरी हैं, और अपने लक्ष्मण जी, लक्ष्मण सिंह चौहान जी हैं। तो ये सारे लोग, ये फौजी राजू बॉक्सर, तो ये सारे लोग मिलके यहाँ boxing को डेवलप कर रहे हैं और बहुत अच्छा मतलब माहौल है boxing का। और आज तो मतलब ऐसे लोग ये सोचते हैं कि चलो boxing में चलो और तीन दो तीन साल खेलो और नौकरी प्राप्त करो।
सरकार से क्या बेनिफिट है, सरकार की क्या योजनाएं हैं जो स्पेशल boxing को ही
सरकार की ये योजना है कि अगर नेशनल में मेडल लाओ और नौकरी पाओ छः महीने के अंदर, जैसे ही कोई नेशनल में मेडल लाएगा उसको आउट ऑफ टर्न में नौकरी मिल जाएगी। और एक
के लिए युवाओं को या जो भी है खिलाड़ी हैं या महिला बच्चे हैं या बच्चियां हैं या महिलाएं, तो उनको कैसे प्रोत्साहन?
उसको प्रोत्साहन के लिए हम जैसे हमारे स्तर पे भी करते हैं, हम जैसे भामाशाहों से अभी जैसे ये प्रोग्राम चल रहा है, हमने भामाशाहों को बुलाया है। ये प्रोग्राम जैसे इवेंट होते हैं तो इसमें एक माहौल क्रिएट होता है कि बच्चे और भी जुड़ते हैं, अलग अलग जो कैंप्स लगाते हैं, जैसे जिला स्तर पे कैंप लगते हैं, राज्य स्तर पे कैंप लगते हैं। और हमारे अनेकों अकेडमियाँ तो हमारी रजिस्टर्ड है और अनरजिस्टर्ड जो वो भी अकेडमियाँ चल रही है हमारी। और स्टेडियम में जो निःशुल्क कराया जाता है वहाँ भी बच्चे आते हैं। जैसे सबसे ज़्यादा भी प्रेजेंट में are boxing academy है, जहाँ लगभग दो सौ बच्चे boxing के दो सौ बच्चे पूरे राजस्थान में are boxing academy में ट्रेनिंग करते हैं। राजा पार्क में जिसके संचालक मेरे भाई राजू बॉक्सर है, तो सबसे ज़्यादा बच्चे। और अभी एस जी एफ I में बाईस बच्चे लगभग S G F national level के टूर्नामेंट में एक ही एकेडमी के बाईस बच्चे, ये बहुत ही बड़ी बात है, ये हमारे लिए गौरव की बात है कि जयपुर ज़िले से बाईस बच्चे एक ही, जो इनके सानिध्य में ये गुरुजी हैं उनके, राजू बॉक्सर के हमारे सबके गुरुजी हैं, तो उनके सानिध्य में बाईस बच्चे एस जी एफ I में पहली एकेडमी है जिसमें बाईस बच्चे सेलेक्ट हुए हैं एस जी एफ I में।
एस जी जो नेशनल लेवल का टूर्नामेंट है, S G F I school जो नेशनल होता है, तो बाईस बच्चे एक ही अकेडमी का होना बहुत ही बड़ी बात है, ये गौरव की बात है हमारे लिए।
कोशिश होती है हम लोग ट्रेनिंग के माध्यम से करते हैं मैन। तो दूसरा प्लेटफॉर्म ये है कि स्कूल लेवल पे स्कूल लेवल पे कॉलेज लेवल पे हम जितने टूर्नामेंट दिला सकते हैं हम उतने टूर्नामेंट की कोशिश करते हैं, जिसमें हमारे बच्चे केंद्रीय विद्यालय से भी खेल रहे हैं, हमारे क्रीड़ा भारती से भी खेल रहे हैं, हमारे बच्चे अपने स्कूल गेम जो राजस्थान के उनसे भी खेल रहे हैं और एस जे एफ आई से भी खेल रहे हैं।
मैं मुकेश जी से भी निवेदन करूंगा कि वे रिंग में आए।
तो टोटल मिला के जो फिलहाल हमारी अकेडमी के तेईस बच्चे तो ऑलरेडी क्वालिफाइड हो चुके हैं एस जे एफ आई के लिए, जो नेशनल गेम्स ऑफ स्कूल का है। बाकी अब कॉलेज के थ्रू और ओपन के थ्रू मेरा टारगेट लगभग हमारा ये रहता है कि हम जयपुर से कम से कम पचास बच्चे नेशनल भेजें हर साल, जो बच्चे जाए आए और वहाँ से दो परसेंट में कोटे में नौकरी लगे, जिसमें मेरा छोटा भाई नौकरी लगा हुआ रेलवे में और मैं स्वयं खुद भी स्पोर्ट्स कोटे से बी एस एफ में लगा था। उसके बाद में मैंने अभी रिजाइन लेके और ये सेवाएँ दे रहा हूँ।
क्या कारण रहा कि आपने बी एस एफ छोड़ी फिर स्पोर्ट्स में एकदम से?
सर वो कारण तो बहुत अच्छे थे और देशभक्ति के लिए थे, मतलब कुछ ऐसी थी वो खिलाड़ी के नाते तो मैं ये बोलूँगा कि बहुत अच्छा था मेरा एज ए खिलाड़ी करियर मेरा वहाँ बहुत अच्छा रहा, पूरा फोर्स ने मेरे को सपोर्ट किया। कुछ चीज़ें ऐसी रही थी मेरे जीवन की जो शायद वहाँ कुछ ऐसी थी कि तारबंदी से कुछ निकल रहा है वो मुझे सहन नहीं हो रहा था, और ऐसी कंडीशन में मैं खिलाड़ी होने के नाते मेरा ज़मीन मारा नहीं जा रहा था, तो इस वजह से मैं आ गया।
तो अभी जयपुर में कहाँ कहाँ आप ट्रेनिंग दे रहे हैं?
सर हमारी एक अकेडमी चल रही है अभी, are boxing academy, और राजस्थान की सबसे बड़ी भी है, ईश्वर की कृपा है, और अभी मैं वहीं ट्रेनिंग दे रहा हूँ और मैं संचालक भी वहीं हूँ।
तो अभी जैसे ये टूर्नामेंट अभी जयपुर में यहाँ हो रहा है, तो यहाँ से अब बच्चे नेशनल स्टेट के लिए जाएंगे, स्टेट से नेशनल जाएंगे, तो स्टेट का टूर्नामेंट के लिए यहाँ कितने जो प्लेयर हैं वो आए हुए हैं?
मैं श्रीमान राम सिंह जी शेखावत, जो कि एशियन गोल्ड मेडलिस्ट हैं, उनका बहुत हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूं।
सर यहाँ से जो बच्चे जाएंगे वो यहाँ से अभी डिस्ट्रिक्ट से डिस्ट्रिक्ट जो चैंपियन होंगे स्टेट जाएंगे, स्टेट जो चैंपियन होंगे नेशनल जाएंगे। उसमें हमारे कई बच्चे ऐसे ऑलरेडी यहाँ पर है जो नेशनल मेडलिस्ट है, जैसे एक लड़की अंजलि वो नेशनल मेडलिस्ट है जो अभी रेलवे में सिलेक्टेड हो गई लेकिन ज्वाइनिंग नहीं करी। एक रोशन है जो अभी इसके अंदर है अपने आर टी ओ में। ऐसे कई बच्चे हैं जो अभी फ़िलहाल भी हमारे जो अभी सर्विस लगे हैं लेटेस्ट।
यहाँ सर दस टीमें आई हुई है, उसके अंदर दस टीमों के में कुल मिलाकर के बच्चे करीब अस्सी नब्बे बच्चे आए हुए हैं। अब उनका गर्ल्स और बॉयज़ दोनों मिला करके अब उनका कल हुआ था, आज फाइनल हो रहा है उनका।
गर्ल्स बॉय दोनों में
अब ये यहाँ से जीत के और स्टेट में जाएंगे।
टूर्नामेंट हर बार करवाते हैं या कहाँ कहाँ कैसे?
सर ये टूर्नामेंट हम पब्लिसिटी के लिए और बच्चों को है ना प्रोत्साहन मिले और निकले बच्चे अच्छे तैयार हों और boxing का विस्तार हो, इसलिए हम जयपुर के चारों कोनों में करवाते हैं।
boxing का विस्तार हो, हर स्थान पे बदल बदल के आता
पहले अभी कहाँ कहाँ करवाया?
अरे पहले शास्त्री नगर में करा दिया, ईदा की रामगंज में करवा दिया, जनता कॉलोनी करा दिया, Raja park में से करा दिया और ये हनुमान पार्क श्याम नगर में करवा दिया कई बार।
जनता कॉलोनी, राजा पार्क, are academy.
अभी ये यहाँ पे पाँचवीं या छठी बार यहाँ हो रहा है। अब ये यहाँ से जीत के अब उसमें जाएंगे, स्टेट में जाएंगे ये बच्चे और फिर स्टेट से फिर नेशनल में जाएंगे।
ये दो दिन का है हमारे, कभी तीन दिन का होता है, कभी दो दिन का होता है, वो मतलब उसी हिसाब से चलता है।
जयपुर ज़िले का टूर्नामेंट है ये। करीब पैंतीस के करीब महिलाएं और सत्तर के करीब लड़के हैं। डिस्ट्रिक्ट टूर्नामेंट है ये। यहाँ के विजेता खिलाड़ी कोटा में आठ आठ से दस नवंबर कोटा में होगा स्टेट, वहाँ भाग लेंगे जो यहाँ विजेता बनेंगे। और फिर ये डिस्ट्रिक्ट जयपुर ज़िले के हैं सब।
जयपुर में कहाँ कहाँ से
हर साल होते हैं ये टूर्नामेंट। जो सिस्टम है, जो डिस्ट्रिक्ट चैम्पियन होते हैं वो स्टेट जाते हैं और स्टेट में जो चैम्पियन होते हैं वो नेशनल में जाते
स्टेट टूर्नामेंट?
हैं। आठ नवंबर से दस नवंबर तक कोटा में है।